So welcome guys. तो स्टूडेंट्स, तो जैसे कि मैंने आप सभी को बताया हुआ है कि अगर आपको JEE Mains में एक अच्छा स्कोर करना है तब आपको JEE Mains के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उन सभी को अच्छे से करना चाहिए। तो आजकल हो क्या रहा है कि बहुत बारी आपके previous year question as it is repeat हो रहे हैं और उन्हीं कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ही जो नए पैटर्न के क्वेश्चन है मिक्स करके उनको बनाया जा रहा है ना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनको करना, बहुत ही ज़रूरी है। तो इसीलिए मैं आपको बिल्कुल ही चैप्टर वाइज इनके सॉल्यूशंस, वीडियो सॉल्यूशंस है जो प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो लास्ट हमने जो टॉपिक कंप्लीट किया था वो किया था रिलेशंस। तो आज हम करेंगे नया टॉपिक शुरू जो है कम्प्लेक्स नंबर्स। तो देखिए क्वेश्चन में हमें सबसे पहला क्वेश्चन है कि mod of z minus 4 upon z का मोड जो 2 गिवन है और हमें मोड z की मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहे हैं। तो जब भी आपके पास मॉडुलस आए कम्प्लेक्स में और वो मैक्सिमम या मिनिमम की वैल्यू की बात करें तो एक बात का ध्यान रखना, तो आपको हमेशा मॉडुलस की इनक्वालिटी यूज़ करनी है। तो वो मॉडुलस की इनक्वालिटी क्या होती है कि यहाँ पे देखिए माइनस है तो मैं माइनस वाली यूज़ कर रहा हूँ कि mod of z1 minus z2 का जो मोड होता है वो लेस देन और इक्वल टू होता है हमारे पास mod of z1 plus mod of z2, और यहाँ से ये इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास। कैलकुलेशन पर्पज़ के लिए मैं इसको सिर्फ यही ऐसे ही लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। अब z1 को हम z मान लेंगे, z2 को 4 बाई z, तो that means यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा कि z minus 4 by z, इसका जो मोड होगा वो आपका लेस देन और इक्वल टू रहेगा mod z plus mod of 4 by z के इक्वल हो जाने वाला है। फिर इधर हम इसको ले लेते हैं तो ये हमारे पास बन जाएगा mod of z minus mod of, okay. अब ध्यान देखना है आपने कि आपने इस इनक्वालिटी को यूज़ करना है या इसको यूज़ करना है। अब हमें मैक्सिमम वैल्यू पूछा है मोड z की, तो देखिए मोड z की मैक्सिमम वैल्यू पूछा है, तो अगर मैं इस इनक्वालिटी को यूज़ करूँगा तो शायद मेरे पास आंसर नहीं बनेगा। उसने मैक्सिमम वैल्यू पूछी है तो मैं यहाँ से इस वाली इनक्वालिटी का यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से जब मैं इसको यूज़ करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा कि मोड z minus, इसको ऐसे लिख लेते हैं हम 4 divided by mod z less than और इक्वल टू। अब z minus 4 by z का मोड कितना गिवन है 2, तो ये आ जाएगा आपके पास लेस देन और इक्वल टू 2। तो यहाँ से हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, that is mod z का होल स्क्वायर माइनस 4, ये मॉडुलस हमारे पास मोड हमेशा पॉजिटिव नंबर होता है तो इसको मैं उधर आसानी से शिफ्ट कर सकता हूँ, तो हमारे पास ये बन जाने वाला है। अब इसको हमारे को सॉल्व करना है, तो देखिए काफ़ी ईजिली इसको सॉल्व कर लेंगे हम। तो ये बन जाएगा मोड z का whole square minus 2 mod z minus 4 equals to 0, ठीक है। अब आपके पास जो है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है। तो इस क्वाड्रेटिक मोड z हमारे पास एक रियल नंबर है, चाहे आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि जो मोड z की वैल्यू आप t let कर लीजिए, तो ये आपको बिल्कुल देखने में आसानी लगेगी कि t square minus 2t minus 4 equals to 0। तो ये आपके पास क्या बन जाएगी, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। अब यहाँ पे हमारे पास बेसिकली इनक्वालिटी चल रही है, है ना, तो हम अपनी इनक्वालिटी ले लेते हैं, that is less than और इक्वल टू, और यहाँ पे भी आ जाएगा less than and equal to. अब ये बिल्कुल ही आपके पास एक वेवी कर्व का मेथड, तो बेसिकली इसके वेवी कर्व इक्वेशन जो बनेगी इसको सोल्व करना है। तो इसके लिए हम अपनी रियल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब आपको इसके रूट्स निकालने हैं तो डिस्क्रिमिनेंट फॉर्मूला से आपके पास ईजिली इसके रूट आ जाएंगे। जो पहला रूट आपको मिलने वाला है वो आएगा 1 माइनस अंडर रूट 5, और जो अगला रूट इसके पास आएगा वो आएगा 1 प्लस अंडर रूट 5। तो यहाँ पे हमारे पास प्लस माइनस एंड प्लस, तो हमें नेगेटिव वाला क्वेश्चन चाहिए। तो that means जो हमारे पास ये मोड z है is equal to T है, इसकी जो वैल्यू है वो हमारे पास बिलोंग करेगी close interval 1 minus under root 5 comma 1 plus under root 5। तो यहाँ से हम अगर ध्यान से देखें कि जो ये मोड z है तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास आएगी वो कितनी आ जाएगी, 1 प्लस अंडर रूट 5। तो अब हम ऑप्शन में चेक करते हैं कि हमारे पास कौन सा आ रहा है इसका। तो ऑप्शन में हमारे पास ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर आपके पास आ जाएगा। और स्टूडेंट्स, अगर आपको JEE mains mathematics के चैप्टर्स की रिवीजन करनी है, है ना, या आपको वन शॉट लेक्चर चाहिए या आपको कंप्लीट कोर्स चाहिए, है ना, तो जो हमको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, तो वो भी मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इसी यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड कर सकता हूँ।